ये फोन देखो, देखने में ये बिलकुल एक नॉर्मल सा फोन है, लेकिन इसको बनाने वाले कमपनी अपने हर एक कस्तमर को ये फोन नहीं, मेक इन इंडिया के नाम पे एक स्कैम बेचती है। यूस्बी सी केबल, कागच वागच सब कुछ है। लेकिन एक बार डबबे पे स्पेक्स देखो, 16 मेगा पिक्सल कैमरा, HD प्लस डिस्प्ले, 4 प्लस 32 जीबी की रैम रॉम, अक्ता कोर, एंडरोड 10 और 4000 मेच की बैटरी। अब 6000 में तो क्या ही बुरा है इसमें, पर अगर मैं UI है, और सिर्फ आइकन्स ही नहीं, सेटिंग्स, क्लॉक, कैल्कुलेटर, कैलेंडर और मैसेज़स, सब कुछ सैमसंग का है। अब मैं आपको एक मज़े की चीज़ दिखाऊ, इसकी सेटिंग्स में आपको कुछ तो अजीब दिखेगा, 3 सेकिंड दे रहा हूँ, spot करके एक, दो, तीन, जिसने कर लिया, अपने लिए ताली बजा लो, और जिसने नहीं किया, वो लास्ट सेकिंड ऑप्शन देखो, इसमें नॉक सेक्योरिटी है, जो सैमसंग के फोन्स में एक्स्क्लूजिव एक हार्डवेर चिप लगी होती है, सेक्योरिटी के लिए वो है इस पेट लिया, और नॉक सेक्योरिटी, भाई, कॉपी तो ढंसे कर लो, वो नहीं दे सकते आप किसी फोन में, इवन अगर आप ये स्क्रीन भी देखोगे, तो इसका टच फीडवेक इतना घटी है कि कहीं भी क्लिक हो जाता है, कोई दीन मानी नहीं है, और मार्केटिंग में ये लोग लिखे रहें, मल्टी टच केपैसेटिव टच स्क्रीन, अरे यार तुम मल्टी क्या मारो, वोली तुम सिंगल टच पे चल जाओ, वही बड़ी बात हो जाएगी, और मैंने एक वीर्ड सी चीज नोटिस करी, जब आप इसकी स्क्रीन को साइड से देखोगे, तो आ आप सेटिंग्स में भी Android 10 ही दिखाते हैं, इवन CPU-Z जैसी एप से भी जब आप चेक करोगे, तो वहाँ पे भी Android 10 लिखाता है, Amazon Flipkart में भी Android 10 लिखा है, पर पता नहीं क्यों मेरे को इनकी करतूतों में भरोसा नहीं था, तो मैंने काम किया, जब आप किसी नए फोन में सा जाके, अपडेट्स में देखें, तो यहाँ पे भी हमें दिखता है कि Android वर्जन 8.1.0 ही है, तो यह CPU-Z जैसी आपस के उपर भी आप पूरा भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि ब्रैंड्स कुछ ना कुछ करके, इनके रिजल्ट्स को मॉडिफाइक कर देते हैं, जयानि कि Android 10 का एक जूट पकड़ा गया, डब्बे पे अभी 6 चीज़ें लिखी हुई है, आओ आगे देखते हैं, इन्होंने कैमरा कितना बोला था, 16 ब्लस 13 मेगापिक्सल, एक्चुल में दिखाओं कितना है, कैमरा एप खोल के, सेटिंग्स में जाके, जब हम पिक्चर साइज पे क्लि करोगे, तो मैक्स ऑप्शन कितना दिखा रहा है, 8 मेगापिक्सल, यानि कि कैमरा 13 प्लस 8 का है, 16 प्लस 13 का नहीं है, हाँ, लेकिन एमजोन फ्लिप कार्ट पे ये चीज़ सही लिखी है, कि कैमरा 13 प्लस 8 मेगापिक्सल का है, डब्बे पे सब जोट लिखा है, अब मैं कि बैटरी 4000 मेच की है, और वो करने के लिए मैंने क्या गिया, फोन को पूरा खोल दिया, खोलने के बाद सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करोगे, वो ये है कि बैटरी इस फोन के साइज की ही नहीं है, साइड में थर्मो कॉल फसा रखा है, ताकि बैटरी चिपक जितनी मर्जी लेयर हटा दें, आगे पीछे की, इसमें कुछ भी नहीं लिखा, यार मेच वे मारो गोली, यहाँ देसी बैटरी यहां डाली जा रही है, और अगर मैं आपको उपर का ढकन कोल के दिखाओं, तो यहाँ पे आपको पता लग जाएगा, कि नाम के तीन कैमरा ह अब एक चीज तो पूरी धंक से दे दो, थोड़ी तो शरम कर लो, आई कॉल वाल हो, शरम से याद है, साथ के साथ मैं यहाँ पे आपको फ्लिप कार्ट की करतूद दिखाता हूं, देखो, फोन क्लेम करता है कि बैटरी कितनी है, 4000 mAh, अब असल में देसी बैटरी है, कितनी है, वो भी नहीं पता, लेकिन अगर आप फ्लिप कार्ट पे जाके देखोगे, तो वहाँ लिखा है 4000 mAh, आप बोलोगे दिवांचु कंपनी ने जो भोला है, उस हिसाब से तो फ्लिप कार्ट ने सही लिखा है, क्यों फालतो बकवास कर रहा है, एक सेकिंड यार, जरा 28GB with memory card, ठीक है, लेकिन इसी में नीचे देखो, expandable memory 64GB, और देखते हैं क्योंकि मेरे को मज़े आ रहे हैं, नीचे देखो, sim type, dual sim, एक है nano और एक है e-sim, समझ रहो ना, इसमें एक e-sim लगती है, अगर और थोड़ा धंसे देखेंगे, तो हमें एक अधी चीज और मिल कुछ भी चाप पे जा रहे हो, और flip card पे i call के सारे smart phones के साथ यही दिक्कत है, सबकी descriptions, photos और spec sheets में फरक है, तो यहां गलती का ठपा भी flip card पे ही लगेगा, at least Amazon पे यह सब कहीं नहीं हो रहा, कि यहां कुछ और लिखा है, वहां कुछ और लिखा है, वो at least organized तो है, चलो, अब इस सब के बाद, आप मुझसे पूछोगे, कि यह सब तो ठीक है, लेकिन इनके phones लेता कौन है, जो हम इनको expose करके अपना time खराब कर रहे हैं, सही बात है आपकी, तो चलो, मैं आपको कुछ दिखाता हूँ, इनकी website पे चलते हैं, बाकि सब phones को छोड़ो, यह एक phone देखो, i Fireblue है, और देखो, यह बिल्कुल सेम उसी के जैसा दिखता है, अब YouTube पे जब आप iCall Z19 सर्च करोगे, तो वहाँ पे आपको कुछ shots मिलेंगे, यह shots उन दुकान वालों ने बनाए हैं, जो इस phone को बेच रहे हैं, और इनके comments अगर आप चेक करोगे, तो लोग इस phone का price पूछ रहे हैं, और comments पड़के आपको अंदाजा भी लग जाएगा, कि यह सारे लोग इतना जादा नहीं जानते phone के बारे में, और ऐसे ही innocent लोगों को target करने के लिए, यह companies ऐसे phones बनाती हैं, ताकि शरीफ सीधे साथे लोग आएं, और iPhone के बहकावे में आके खरीद ले, तो अब यह समझ आ गया कि सस्ता iPhone दिखा के एक ठीक ठाक मार्केट बन ही जाता है, और offline में तो और बड़ा होगा, और यह वो customers है जिनकी financial situation उतनी जादा अच्छी नहीं होगी, और उनको जब यह दिखाया जाएगा कि इस phone के पीछे तीन camera लगे हैं, और यह दिखता भी iPhone जैसा है, तो एक साधारन से बंदे को 5-6,000 रुपे में और क्या चाहिए होगा, क्योंकि दुकान वाला उनको यह नहीं बताएगा कि सर इसमें दिख रहे हैं तीन camera लेकिन exist एक ही करता है, obviously वो ऐसा क्यों बताएगा किसी को, अब मुझ से पहले ग्यान थरेपी सर ने इन पे दो में बताऊंगा, लेकिन GT भाईया की वीडियो के बाद इन्होंने अपनी website पे एक notice डाल दिया था, कि it has come to our notice that a lot of lower mAh batteries by mistake have been packed with some of the iCol mobiles, यानि कि उनकी वीडियो में जो हमने 4000 mAh के नाम पे 2500 mAh की batteries डाली थी, वो गलती से डाली थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखि की निकलती है, और वो होती भी चाइनीज है, और इस वीडियो के बाद यह क्या लिख देंगे, कि हमने थर्मकॉल भी कलती से डाला था, जूठे कहीं के, और इनकी terms and conditions में भी कुछ लिखा है, अब समझें मीटे मीटे reviews कहां से आ रहे थे, यह लोग खराब reviews को खुदे डिल जवाब की मारू खोली, यह देखो, contact the manufacturer और carrier, contact करके देखते हैं, अरे यह error क्यों आ रहे है, अच्छा चलो refresh कर लेते हैं, ओ, फिर से error, शायद trust Fika पड़ गया, so ideally you cannot trust I call, अब मैं making India sentiment भी कुछ बोलना चाओंगा, जिसको offend होना हो जाओ, क्योंकि उससे facts change नहीं होंगे, दे हम emotions की दिवार के बीच से धंदे के motive को देख नहीं पाते, यह जितने भी make in India वाले smartphone brands हैं, इनको सिर्फ पैसे से मतलब है, इन्होंने पहले भी हमें Chinese phones लाके बेचे थे, और यह अभी भी same चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया में recently लोगों को Chinese brands से तोड़ी नफरत हो है, because of border tensions and all, और इस चीज़ का Micromax ने बहुत फायदा उठाया था, और मैंने तब भी कहा था, कि वो यह सब heat of the moment में कर रहे हैं, क्योंकि उनको लोगों के देश वक्ति वाले emotions के साथ खेलने का मौका मिल रहा था, मोटी बोटी बात जो मैं आपको समझाना चाहरा हूँ, व वो एक अलग मुद्द है, लेकिन ये जो Indian brands है, जो लोगों के patriotic emotions के साथ खेलके उनसे पैसे बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उससे घटिया scam और कुछ नहीं है, अब एक आखरी बात, जो मैं generally कभी नहीं बोलता, लेकिन इस बार situation थोड़ी सी different है, ये वीडियो आप ऐसे लो और आइकॉल वालों थोड़ा धंग से दंदा कर लो यार, मैं तो आइफोन तक को नहीं छोड़ता, तुम तो फिर भी आइकॉल हो, थोड़ा तो सुदर जाओ, चलो जी, this is it from my side, thank you so much for watching, I am Devanshu and I am on leave, till the next one, bye bye